सच बोलने वाला जेल में जाएगा और बीजेपी के समर्थन में बोलेगा वो मेवा खाएगा। कि एक लड्डू खिलाने से सैनिक का मान या सम्मान नहीं बढ़ जाता।
किसान परेशान, डेढ़ साल परेशान हुआ, साढ़े सात सौ शहीदियाँ पाई। आज छत्तीस से सैंतीस दिन पहलवान बेटियों यहाँ पे धरना दी।
अगर हम बोलूँगा तो हमको जिहादी बता दिया जाएगा, आतंकवादी बता, बता दिया जाएगा, देशद्रोही बता दिया जाएगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Saugandh TV और मैं हूं आपके साथ सुमित कुमार सिंह। ट्विटर के पूर्व सीईओ ने एक बड़ा खुलासा किया है, जिसके बाद देश में एक बार फिर से हंगामा मच गया है। उन्होंने खुलासा किया है कि किसान आंदोलन के समय Narendra Modi की सरकार ट्विटर पर दबाव बना रही थी कि किसानों के सपोर्ट में दिए जाने वाले ट्वीट्स को बैन किया जाए या रोका जाए, और ऐसा ना करने पर उन्होंने ट्विटर को बंद करने की धमकी दी थी। इस वक्त हम दिल्ली में मौजूद हैं और यहाँ लोगों से बात करेंगे कि उनका इन इस मुद्दे पर क्या कहना है। क्या कहेंगे जिस तरीके से खुलासा किया गया है सीईओ के द्वारा कि Narendra Modi सरकार ने धमकी दी थी?
चाहे ट्विटर का सीईओ हो, चाहे मेहताब हिंदुस्तानी हो, अगर सच्चाई होगी तो उसको या तो बंद कराया जाएगा या जेल में डाला जाएगा। सच बोलने वाला जेल में जाएगा और बीजेपी के समर्थन में बोलेगा वो मेवा खाएगा।
अच्छा, लेकिन ये, यही Narendra Modi जब विदेश जाते हैं तो लोग कहते हैं उनका बड़ा स्वागत होता है। बीजेपी इस चीज़ को अपनी उपलब्धियां गिनाती है कि देश का, का मान बढ़ रहा है।
बताइए मुझे उपलब्धि बताइए कितना मान बढ़ रहा है। मैं बताऊं कैसे मान बढ़ रहा है। एक तरफ जो मेडल जीत कर लाती है बेटियां, उनको पैरों के तले रौंदा जाता है, ये मान बढ़ रहा है। जहां पर मेडल लगाए जाते हैं उनके सीने पर पैर रखे जाते हैं, उनको खचेड़ा जाता है, ये मान बढ़ रहा है।
जो बॉर्डर की सुरक्षा करते हैं, जो बॉर्डर की सुरक्षा करते हैं,
और जो जिनकी वजह से हम खुल के सांस ले रहे हैं, जो सीमा पर खड़े होते हैं धूप गर्मी जाड़ों में, उनको फुटपाथ पर बैठने का मजबूर होता है, फुटपाथ पर बैठना पड़ता है।
एक सौ पाँच एक सौ पाँच दिन हो गया, एक सौ पाँच दिन हो गया,
एक सौ छह दिन हो गए उन्हें, एक सौ पाँच नहीं एक सौ छह दिन, वन रैंक वन पेंशन के लिए। और इधर किसान जो पूरी दुनिया को अन्न पहुंचाता है, किसान को भी फुटपाथों पर बैठना पड़ रहा है।
लेकिन मोदी तो कहते हैं कि इस सरकार में सबसे ज़्यादा काम सेना के लिए हुआ है, सबसे ज़्यादा मदद सेना को मिली है।
मैं देखिए माननीय प्रधानमंत्री जी को आपके कैमरे के माध्यम से, चैनल के माध्यम से ये बता दूं कि एक लड्डू खिलाने से सैनिक का मान या सम्मान नहीं बढ़ जाता।
एक सौ छह दिन पे बैठी है।
टीवी पर लड्डू खिलाने से। आप जाइए जंतर मंतर पर, क्या हाल हुआ उनके साथ, कितनी बर्बरता हुई है उनके साथ, किसानों के साथ, नौजवानों के साथ और देश की बेटियों के साथ।
आज एडीसीपी साहब आए थे, उनको जब आज एक जंतर मंतर पे दिल्ली के एडीसीपी साहब आए और जो हमारे देश की बॉर्डर की रक्षा करते हैं, एक सौ छह दिन हो गया हमारे देश के फौजी जवान, उनको बोलते हैं यहाँ से उठो, क्या कर रहे हो, और कल यहाँ दिखना मत, एक तानाशाही हो रही है।
क्या?
आप बता रहे हैं कि उपलब्धियां गिना रहे हैं, किसान परेशान, डेढ़ साल परेशान हुआ, साढ़े सात सौ शहीदियां पाई, आज छत्तीस से सैंतीस दिन पहलवान बेटियों यहाँ पे धरना दी, आज उनको ऊपर चार सीट लगा दिया गया।
लेकिन पहलवानों के आंदोलन को कह रहे हैं हाईजैक किया जा रहा है,
और कोर्ट में हाईजेक कौन कर रहा है, कौन करवा रहा है?
विपक्षी दल करवा
मेरी बात सुनिए, कौन करा रहा है? नार्को टेस्ट के लिए बृजभूषण शरण जी बोलते हैं अपने Facebook अकाउंट से कि मैं तैयार हूं। और जब बेटियों ने बोला कि हम भी तैयार हैं, लेकिन हम जनता की, भारत की बेटी हूं, भारत की बहन हूं, अगर मेरे ऊपर कोई दाग है, मैं भारत की जनता मुझे देखे नार्को टेस्ट लाइव, तो प्रशासन मौन। और फिर उसके बाद अनुराग
रहे, कोर्ट जो आदेश देगा वही करेंगे।
अब कोर्ट में गया है ना, अब आज तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, नाना देने के बराबर ही होता है। तो पांडवों ने भी तेरह वर्ष न्याय के लिए तेरह वर्ष अज्ञा वनवास और एक बरस अज्ञातवास लिए थे, लेकिन जीत किसकी हुई? सच्चाई की।
पहलवानों के मुद्दे पर कल हरियाणा बंद बुलाया गया है खाप पंचायत।
देखिए, मैं भी करूंगा पहलवानों पर बात, और मैं आपको बता दूं, अगर हम बोलूंगा तो हमको जिहादी बता दिया जाएगा, खालिस्तानी बता दिया जाएगा, आतंकवादी बता, बता दिया जाएगा, देशद्रोही बता दिया जाएगा।
कौन बता देगा,
अगर हम प्रधानमंत्री जी से सवाल पूछूंगा,
किसको बता दिया गया है देशद्रोही, बताइए।
अरे जो बीजेपी से सवाल करेगा, बीजेपी के गृह मंत्री जी से सवाल करेगा या मोदी जी से सवाल करेगा, वो देशद्रोही है या आतंकवादी है, खालिस्तानी है या जिहादी है। भाई
मतलब आप मानते हैं देश में घोषित इमरजेंसी लग गई है?
भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री जी जनता से हैं, प्रधानमंत्री जनता से हैं, जनता प्रधानमंत्री से नहीं है। राजा जो चुनती है, प्रजा चुनती है, तो हमें सवाल करने का पूरा पूरा उनसे हक है। और रही बात पहलवानों की, देखिए आप कितना ही बचा लीजिए, ठाकुर तो गयो, मन लागो ठाकुर तो अब तो गयो, कुछ ना होने वालों, जेल में जरूर जाएंगे ये,
अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस मेहताब जी, मेहताब जी
अच्छा, जेल जाएंगे आपको लग रहा है
बिल्कुल जाएंगे।
हंड्रेड परसेंट जाएंगे।
क्या?
एनसी अस्थाना पूर्व पुलिस अधीक्षक उस दिन 28 तारीख को बोलते हैं पिछले महीने कि हमने कचरे की तरह उठा के Bajrang Punia तुमको फेंक दिया, और अगर ज्यादा अत करोगे तो 125 धारा के तहत इंकाउंटर कर दिया जाएगा।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।